नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंजिना और आप देख रहे हैं जज़वार 24 तो चले शुरू आप करते हैं आज की खास ख़बर से भारत की जीट से पाफिस्तान को होगा फार्दा एश्योकप की फार्ल का ऐसा है समीकरन अगर टीम इंडियर श्रीलंका को हरा देती है तो वो फार्ल में पहुँच जाएगी इसके साथ ही भारत की जीट से पाकिस्तान को भी फायदा होगा दरसल अगर भारते टीम श्रीलंका को हरा देती है तो फिर पाकिस्तान की टीम सुपर 4 के अपनी आखरी मैच में श्रीलंका को हरा कर फाइल में पहुँच जाएगी ऐसे सिती में भारत और श्रीलंका के बीच 2023 एश्यकप का फाइल मुकाबला खिला जाएगा वहीं अगर श्रीलंका की टीम भारत को हरा देती है तो पाकिस्तान का फाइल में पहुँचना मुस्किल हो जाएगा फिर उसे स्रीलंका को हराना होगा और नेट रन रेट पर भी नसर रखना होगा भारते टीम बंगलादेश के खिलाफ सुपर 4 का अपना आखरी लीग मैच के लेगे अगर भारत आज हार जाता है तो फिर उसे हर हाल में बंगलादेश के खिलाफ जीत दर्श करनी होगी अगर भारते टीम सिलंका के खिलाफ हार जाती है तो दासुन सनाका की टीम के दो मैचों में 4 कॉइंट्स हो जाएंगे जब्कि भारत के 2 match-o में 2 points ही हूंगे वहीं बावर आजम के अगोवाई वाली पाकिस्तानी टीम के 2 match-o में 2 points है इसके बाद भारते टीम का सामना बागलादेश से होगा अगर भारती टीम बागलादेश के घलाफ जीत दर्ज करनी में कामयाब रहती है तो फिर 4 points हो जाएंगे इसके बाद पाकिस्तान और स्री लंका का आमना सामना होगा अगर स्री लंकाई टीम पाकिस्तान को हराने में काम्या वहती है तो 6 points के साथ फारल में पहुँच जाएगे ऐसे स्थिती में पाकिस्तान की टीम एश्वा कब से बाहर हो जाएगे अब तक के लिए वस इतना ही फिर हो गया आपसे मुडाता थे कैसे ही बड़ी खबर के साथ तब तक लिए नवश्कार और देखते रहेए जज़वार 24